बुद्ध की जूटी मिथ्या फर्जी फॉस कथाएं दरसल बुद्धा इस राइजिंग अगेन यानि कि भायप के अंदर जो बुद्ध है उसका दुबारा से उदै हो रहा है सबको पता है कि बुद्ध आ रहे हैं बहुत तेजी से आ रहे हैं हर एक व्यक्ति में जिग्यासा है बुद्ध के वारे में जानने के लिए और बुद्ध के साथ साथ असोख भी आ रहे हैं तम्राट असोग और असोग के बाद जिन्होंने धंबर पे काम किया वो राजा भी पीछे पीछे आ रहा है इत्यास दुबारा से निकल रहा है यूटूब के अंदर या फेस्बुक के अंदर कोई भी चीज डालने के लिए कोई मना ही नहीं है मैं जो ये वीडियो डाल रहा ह इसके लिए कोई मना ही नहीं है आपका विचार है आप अपने विचार को रिकॉर्ड करें फेस्बुक पे टूटर पे टंबलर पे या वाइबर को ही डाल सकते है आजकर बहुत सारे प्रेटफार्म है आपकी बात पहुंच जाएगी जिसको देखनी है देखें चुकि मैं बुद्ध का साहिते पढ़ता हूं और बुद्ध की जो फिलोसफिय है उसको देखता हूं चिंदन भी करता हूं मनन भी करता हूं सोसता भी हूं तो मैं एक सर जो बुद्ध से संबंदित जितनी पोश्ट ही आती है या बाते आती है उनको देखता रहता हूं मुझे बढ़े अफसोस और दुखे साथ यह बात आपको बतानी पड़ रही है कि बहुत सारे लोगों को जिनको बुद्ध के वारे में बुद्ध की फिलोस्विक वारे में या क्या उन्होंने किया क्या ने किया उसके अलाबा वो बुद्ध के नाम से अपनी मन गडंप कथाएं तहानी और चीजें कहीं और की हैं बुद्ध के नाम से जोड़ते हैं अब बुद्ध ने तो मना किया रही और जो धम्मिक लोग हैं वो शांत होते हैं वो कभी इसको अपोज करते नहीं जानते हैं कि बुद्ध इतने पावरफुल हैं कि ये सब चीजें छट जाएंगी मगर फिर भी जो नया बच्चा है जो नया जानकार है जो नई चीजें सीखना चायता है उसको जब ये मिथ्या जूटी और फॉल्स बातें मिलती हैं तो वो परिसाम हो जाता है इसको कहते हैं साहित्य को खराब करना बुद्ध के विचार को खराब करना बुद्ध के विचार को तोड़ना और बुद्ध के विचार को खतम करना यानि किसी का विचार अगर खतम करना हो तो आप उसके नाम से जूटी बेकार मनकरंद बाते हैं आफगा बाते हैं जो चमतकारी बाते हैं वो डालते रहे हैं लोगों के दिमाग में आएगा कि ये भी ऐसा ही है जैसा और लोग होते हैं वो उसको ऐसे ही करके ले लेंगे फिर वो इमेज बन जाएगी और वो बुद्ध की विचार तक पहुँच नहीं पा किया और भी लोगों ने पहले किया भगवान बुद्ध की और आगे आने वाले लोग भी वही डिसकवर करेंगी जो नीचर के अंदर हैं मगर जो ऐसी बाते हैं जो नीचर की अगेंस्ट हैं प्रकरती की अगेंस्ट हैं कुद्रत की अगेंस्ट हैं और बिल्कुल विरुद भूद्ध है लोग उसमें वह बातें mix करकर गर करके, मिला मिला के, उसको करक करके, उसको भेस्ट करके, उसको खतम करके रोग डाल रहें हैं। एक साधान वेक्ति, साधान बच्चा या साधान इस्कॉलर जो भूद्ध की बातens अभी सिर्फ सीख रहा है वो फिल्टर नहीं कर सकता वो सेपरेट नहीं कर सकता वो अलग नहीं कर सकता वो छांट नहीं सकता कि ये बुद्ध की बात ठीक है या नहीं है तो बुद्ध ने इसके लिए एक फार्मला दिया है उस फार्मले को हम ऐसा याद रखे हैं क्योंकि नाम से वीडियो बनाय जाए जो मेरे नाम से चीज़ें छापी जाएं जो मेरे नाम से लिखा जाए उसको नहीं मानना कोई बहुत ग्यानी वक्ती मेरे नाम से कहे कि यह ऐसा है ऐसा है कोई भिकू कोई मंख भी कहे तो उसको नहीं मानना आँख बंद करके कहीं किताब में लि तक पहुंसती है तो उसके तीन पैमाने हैं कि ये बात क्या मेरे लिए बलकुल ठीक है मेरे लाबकारी है मेरे लिए बलकुल सही है फिर आप ये देखिए कि ये बात मेरे परिवार और मेरे आसपास महले परौस वाले के लिए क्या बलकुल सही है और फिर आप देखिए कि ये और वो बात आपको बिल्कुल सही लगेगी कि ये सब के लिए कल्यार कारी है तो वो बात ठीक है, वो बात दुखनी है इसको यूनिवर्सल बोलते है यूनिवर्सल बैनिफीशरी यानि कि पूरी दुनिया के लिए लाबदाय कल्यार कारी ऐसी बात खराब नहीं हो सकती, बदल भी सकती है तो भी सही रहेजी ये बात क्योंकि कोई व्यक्ति अगर बात बताता है या किताब में लिखी है या कुछ कहानी सुनाता है तो वो उसके स्वार्थ के लिए है, उसके समधाय के लिए हो सकती है, उसके परवार के लिए हो सकती है, उसके जिले और गाउं के लिए हो सकती है, उसके इस्टेट के लिए हो सकती है, उसके कंट्री के लिए हो सकती है, मगर अगर पूरी दुनिया के लिए है, फिर तो वो ब बुद्ध का कोई ऐसा फिलोस्मिन नहीं है जिसका उन्होंने जवाब नहीं दिया तो आप थोड़ा डीप में डीप में डीप में जाएंगे तो सोचना सुरू किजिए जो बात मैं बुद्ध के नाम से पढ़ रहा हूं क्या वो बात बिल्कूर सच है या नहीं है नेट पर स है कि अपनी बुद्धी अपने ध्यान अपनी जो अनुभव है उसके तर्ग पे उसको अनुभव करो और देखो कि ये बात सही है या नहीं सही है पैसे जैसे अगर किसी ने जूट बोला तो आपके सरीर के अंदर कुछ संवेदरा आती हैं कुछ वाइब्रेसंस आती हैं ज तो आपका अनुभव आपको बता देता है कि ये बार नहीं बताता है तो अनुभव से अनुभव आता है ये चीज़ें आपको लगाता लगाता करनी पड़ेंगे इसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी आपको विजिल रहना पड़ेगा भगवान बुद्धने का है हमेशा ज जागरत रहेंगे तो संभत्त है आपका कोई नुकसान नहीं कर पाएगा और करेगा तो छोड़ा भूत करेगा फिर आप समझ जाएंगे इसमें भगवान बुद्ध की इस बात को क्योंकि फरजी कथाओं की बहुत जादा बाड़ा रही है भगवान बुद्ध की साहित्य पहले से खत्म की है क्योंकि भगवान बुद्ध का जो उरिजन साहित्य वो बहुत थोड़ा सा है बाद में बहुत साई लोगोंने साहित्य लिखा है अपने अपने हिसाब से लिखा है तो आपको ऐसी गारटी देंगे कि इस साहित्य पर यकिन नहीं करना है भगवान पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी है आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर तीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कही से भी कोई भी वीडियो ले सकते हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंट रिक कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं उसका print material भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं उसका audio change कर सकते हैं उसका video ले सकते हैं आप जैसे भी चाहें team 22 की किसी भी video का या सारी video का इस्तमाल कर सकते हैं ये हमेशा copyright free थी और हमेशा copyright free रहेंगी हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुँचा देते हैं अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा share करके या इसको आगे भीज कर या इसका लिंक भीज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको प्रिंट करकर या इसको लोड करकर या डाउनलोड करकर या इसको टीवी में बच्चों को दिखाकर या किसी को गिफ्ट करकर जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहुँचाएं धम की सेवा सबसे बड़ी सेवा है क्योंकि धम दान धम को देना सभी देने में यानि जितना भी हम किसी को देते हैं दान देते हैं उनमें सबसे बड़ा माना चाता है अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे आप धम की सेवा में साहक बने धम आपको खुब लाब लाब देगा धम आपको लाब देगा आप धम को लाब देंगे ये दोनों इंटरचिन है यही धम की प्राकरतिक नियम है धन्यवाद तम्मं सरेणं गच्छामी संगं सरेणं गच्छामी तू थियं पी बुद्धं सरेणं गच्छामी तू थियं पी बुद्धं सरेणं गच्छामी तू थियं पी धम्मं मर्सेणं गच्छामी तू थियं पी बुद्धं सरेणं गच्छामी तू थियं पी संगं सरेणं गच्छामी दोखियं पी सन्यम सर्णं कच्छानी ततियं पी बुद्धं सर्णं कच्छानी दोखियं पी बुद्धं सर्णं कच्छानी ततियं पी सन्यम सर्णं कच्छानी